नमस्कार, मेरा नाम प्रभाकर सिंग है चोड़ प्रतम, मैं आप सभी लोगों को धन्यबाद देना चाहूंगा कि आप लोगों ने अपना बहुमुलने समय आइडियल के इस प्रांगण में दिया मित्वो, मैं आज आपके समख्च परस्थित हूँ एक बहुत ही बड़े उद्देश के साथ और मुझे उमीद है कि हमारे इस उद्देश में आप सभी लोग अपनी साभागिता देंगे आज का ये जो हमारा उद्देश है, वो है जौनपुर को एक होनहार जौनपुर बनाना जौनपुर को एक प्रतिवासाली जौनपुर बनाना जौनपुर को उस दिशा में ले जाना जहां का हर विद्द्यारती अपने आप में निपुर्ण हो आज मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे शहर की जो इस्तिती है वो बहुत ही बत्तर हो चली है हमें लगता है कि हम सिख्षा लेते हैं वो हमारे भविश्य को बनाती है और मैं आपको कहता हूँ कि जो सिख्षा आप लेते हैं वो आपके डिगरी को बनाती है सिख्षा जिससे हमारा बेक्तितु नहीं डिगरी बने वो सिख्षा हमारे लिए किसी काम की नहीं है मित्रों मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो सबसे माचपूर चीज आज के इस युग में है वो है कारे करने की शम्ता कारे कुशलता भविश्च में अपने आपको उस रूप में ढालने की शम्ता जिससे पूरी दुनिया हमारी पहचान को समझे आज जो सिक्षा हम ले रहे हैं उससे ना हमारे अंदर कोई गुडो का विकास हो रहा है ना हमारे अंदर किशी शम्ता का विकास हो रहा है ना हमारी सोच का विकास हो रहा है ना हमारी समझ का विकास हो रहा है विकास हो रहा है तो सिर्फ एक चीज का वो है डिगरी का आज के जौनपुर को बदलने की अवश्यक्ता है आज जो हमारे शमाज में तमाम प्रकार की एक विक्रिती बैठ चुकी है उसको हटाने की अवश्यक्ता है आज हमारे यहां के लोगों को लगता है कि हमारा लड़का, हमारे लड़की स्कूल जा रहा है तो पढ़ रहा है मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज सिक्षा का अस्तार पूरी तरीके से अपने पतन के मारते है आज जो व्यक्ती ग्यान लेने जा रहा है उसको खुट नहीं पता कि उस ग्यान का वो इस्तमाल कहां करेगा आइडियल ने गदे दो बड़सों से जान पूर के एक एक बिद्ध्यार थी लगबग पंदरह हजार बिद्ध्यार्थियों के उपर एक सोध किया जिसमें हमारा ये मानना था हमारा ये सोचना था कि जान पूर कुछ तो अपने आप में अच्छा होगा क्योंकि बिना किसी चीज़ को आके हुए हम किसी चीज़ को गलत नहीं कह सकते हम लोग गए हम लोगोंने एक टीम बनाई जिसमें हम लोग 15,000 लड़कों के पास गए और पूछा हम लोगोंने कि क्या आप अपने देश के बारे में दस लाइन बोल सकते हो उन लड़कों में B.A. के भी लड़के थे B.S.C. के भी लड़के थे B.C. के भी लड़के थे और यहां तक की B.T.E.C. M.B.A. के भी लड़के थे आप सभी लोगों को जानकर आश्चे रहोगा कि उसमें से एक लड़का जी हां एक लड़का भी दस लाइन बोलने में सक्षम नहीं हो पाया क्या ये सिच्छा बेवस्ता है जौन पुरकी क्या इस सिच्छा के लिए हम लोग पढ़ने जाते हैं आज हमारे माबाप संतुष हैं लोग संतुष हैं मेरा लड़का बीएस्टी कर रहा है मेरा लड़का बीए कर रहा है मेरा लड़का बीकॉम कर रहा है मैं आपसे कह रहा हूँ कि ये क्या कर रहे हो आप लोग ये आपका भविश्य है गूंगे बनने के लिए पढ़ाई कर रहे हो जो व्यक्ति अपने आप में पर्फार्मेंस नहीं कर सकता जो व्यक्ति दस सब्द किसी के सामने बोल नहीं सकता वो व्यक्ति क्या अपना भविश्य बनाएगा किस चीज के सिख्छा ले रहे हैं आज हम लोग अपने आपको नपुनसक बनाने की क्या हम इसले पढ़ रहे हैं कि डिगरी लेकर कल रोड पे टेले आज हसी आती है कि मुझे नौकरी नहीं मिलती मैं आपके कहता हूँ कि क्या सिख्षा आपने ली वो सिख्षा जो हमें दस लाइन बनाने में सच्छम ना बना पाए क्या वो सिख्षा हमें जिन्दगी जीना सिखा सकती है मित्तों मैं ये नहीं कहता कि आपके शहर में टीचर नहीं है मैं ये नहीं कहता कि आपके शहर में होनहार नहीं है मैं ये नहीं कहता कि आपके शहर में बिद्वान नहीं है होंगे सब होंगे बड़े बड़े बिद्वान होंगे प्रकांड बिद्वान जिनके अंदर बहुत शिगुर वक्त आएं होंगी लेकिन मेरा आज एक सवाल है उन सभी लोगों से उन सभी कॉलिजेस से उन सभी स्कूलों से उन सभी कान्वेंट स्कूलों से कि क्या सिख्चा दिया आप लोगों ने कि एक लड़का दस लाइन बोलने में आसमर्थे क्या चाहते हैं यहां के लोग पैसा कमाना बिल्डिंग बना लिया स्कूल का धंदा चालू कर दिया पैसा लेकर अपने तो बन जाते हैं इतने भविष्य बरबाद हो रहे हैं मित्रों आज जागने का समय आ गया है आज हमें इस जॉनबुर के अस्तर को उठाने का समय आ गया है जो व्यक्ति कर्म करने में तेज होता है वही व्यक्ति भविष्य को बदल सकता है जिस वेक्ति के अंदर कर्मशीलता होती है वही भविश्य के रुक को बदल सकता है जो अपने आप में पूर्ण नहीं है जो दश शब्दों में पूर्ण नहीं है वो भविश्य क्या वो अपने द्वारा दी गई एक सुक्ष्म से सुक्ष्म चीज को भी नहीं बदल सकता आज के इस परिश्टी में जरूरत है आज सभी लोगों को आगे आने की एक माता पिता जो दो वक्त की रोटी नहीं कमा सकता अपनी रोटी मार कर अपने लड़कों को पढ़ने भेजता है जिसके पास सामर्थ नहीं है कर जा लेकर वच्चों को पढ़ने के लिए बेजता है और हमारे इहां के सिच्चत उनके साथ मजाग करते हैं उनके भविश्च को तबाह करते हैं आज मैं कहता हूँ एक एक लोगों से जहां तक मेरी आवाज पहुँच रही है कि आप सभी लोग उठ़ड़े हो और इस मिशन में जिसमें हम जानपुर को एक निपुन जानपुर बनाना चाहते हैं अपनी साभागिता दें याद रखिएगा आज का किया हुआ वादा कभी पूरा नहीं होगा आज क्या किया हुआ कर्म कल जरूर रूप लेगा वादा में जिंदगी मत बिताईए कि मिए लड़के को आज नहीं आता कल आजाएगा अब यह उसकी उमर नहीं है बाद में सीख लेगी कर्म सीर्ता गुरवक्पा और पुरसार्थ समय पूछ कर नहीं आता व्यक्ति की एकागरता और व्यक्ति की भूख पर निर्फर करता है आज के हमारे सिक्षक बच्चों के अंदर भूख नहीं भर पाते आज के हमारे सिक्षक बच्चों को ये तक नहीं बता सकते बता पाते हैं कि तुम्हारे भविश्च के लिए सही क्या है हमारे बच्चों को तो ये भी नहीं पता कि वो क्या है आप लोग को ताज्यूब होगा जानके कि हमारे शेहर के ज़्यादा तर नौजवानों को ये भी नहीं पता कि वो क्या है उनसे जब ये सवाल पूछा जाता है भाई जरा अपने वारे में दसलाइन बताओ तो कहते हैं क्या बताएं सर कुछ पता ही नहीं है क्या ये भविश्य है शमता नहीं सभलता की बात होती है कर्म नहीं कोशलता की बात होती है अरे ये जौनपुर कैसे आगे बढ़ेगा मेरे दोस्तों जब निपुरता नहीं दिगरी की बात होती है मैं आप लोगों को कहूँगा कि सोच को बदलिए अपने समझ को बदलिए और ये जो हमें ठगा जा रहा है न इससे दूर हो ये ये ठगने वाले हजार वियाफारी आज स्कूल कॉलेज खोले हुए खड़े हैं कुशलता शमता आद्म निर्भरता देने वाला कोई नहीं आइडियल ये नहीं कहता है कि आप आइडियल में अडमिशन लो अपनी सोच को बदलिए अपनी समझ को बदलिए डिगरी सफलता नहीं है दोस्तों सफलता हमारी शमता है हम कई भी नौगरी करने जाएंगे तो वेक्ति पूछेगा तुम्हें आता क्या है हम कई भी नौगरी करने जाएंगे व्यक्ति पूछेगा तुम्हारे हाथों में हुनर क्या है आज के इस प्रदिस्पार्दिक युग में सफलता शम्ता और कर्मसिल्टा पर निर्भर करती है सफलता हुनर और प्रदिवा पर निर्भर करती है सफलता किसी डिगरी और कागज पर निर्वर नहीं करती और इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि सफलता सिर्फ उसकी होती है जो सफलता की शमता अपने अंदर रखता है सफलता की अपनी एक कीमत होती है जिसके अंदर पुर्शार्ट होता है सफलता उसके साथ होती है और जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक डिगरी होती है उसके साथ कोई व्यक्ति नहीं होता आज धन के लालच में आज सेलरी के लालच में आज समाज के जूटे प्रतिष्ठा के लालच में लोग हमारे बच्चों को आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं कोई ग्रामिडान चलका रहता है हमारे यां भी बहुत से बच्चे आते हैं पढ़ने कोई ग्रामिडान चलका रहता है एक लड़का जब अपने जीवन को बनाने के लिए किसी अच्छी सोच के साथ आगे बढ़ता है तो वो कह देता है तुरन पूछता है यह कहां जा रहे हो अच्छी चीज करने जैसे लगता है कि यह एक अपराद है जहां हम कहते हैं कुशलता पैदा करो टीचर कहते हैं यह तो बवाल है अपनी नपुसक्ता को छुपाने के लिए आज के टीचर हमारे विद्यार्टी को आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं मैं कहता हूँ जब विचारों में जान नहीं होगा जब सोच में ज्यान नहीं होगा तो भविश्य कहां से बनेगा आपको तो आज के परिवेश को समझते हुए अपने आपको ढालने की आवश्यक्ता है लोग आपको छल रहे हैं और आप छले जा रहे हैं लोग आपको लूट रहे हैं और आप लूटे जा रहे हैं लोग आपके सपनों का मजाग उड़ाते हैं और आप उडवाते जा रहेे हैं और कहते किया है मुझे डॉक्तर बनना है मुझे एंजीनियर बनना है मुझे I.S. बनना है जब कोई पूसता है कैसे कैसे बनेंगे आप यकीन मानिये जैसे लगता है कि व्यक्ति शर्म से पानी पानी हो गया है आप लोगों की कंडिशन ऐसे ही हो जाती है, क्या आप चाहते हैं कि आपका जौनपुर एक पिछला जौनपुर रहे, क्या आप चाहते हैं कि आपका जौनपुर को एक नीची नजर से देखा जाए, क्या आप चाहते हैं कि आपके जौनपुर के उपर सभी लोग व्यंगात् क्या आप चाहते हैं कि हमारे हाँ प्रतिबाकी हत्या डेली की जाए क्या आप चाहते हैं कि आने वाला जॉनपुर का बविश अंदिकार में बिते क्या आप चाहते हैं कि जॉनपुर का विकास जॉनपुर के विद्यासियों के द्वारा ना हो बाहर के बुलाए हुए कांटेक्ट बेस लोगों के द्वारा हो क्या आप चाहते हैं कि जब कोई बाहरी वेक्ति हमारे सहर में आये तो हमारा मजाक उड़ाए हसे और ठुके चला जाए अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं तो मैं आपको कहूंगा कि ये जो एक मिशन आइडियल ने चलाया है जानपुर को इस किल जानपुर बनाने का इसमें आप सभी लोग घर से निकलें आइडियल के साथ आएं और जानपुर को बदलने की इस मुईम में अपना साथ दें हम चाहते हैं कि एक एक बिद्यार्ती अपने आप में होनार हो हम चाहते हैं कि एक एक बिद्यार्ती अपने दिशा दशा को पहचाने हम चाहते हैं एक एक बिद्यार्ती इस चीज़ का संग्यान दखे कि सफलता उसे कैसे मिलेगी हम चाहते हैं कि एक विद्धियार्थी ये जाने कि उसके साथ हो क्या रहा है हम चाहते हैं कि एक विद्धियार्थी को ये पता रहे कि उसका कल क्या है और इसके लिए बहुत जरूरी है कि विद्धियार्थी को सही दिशामिल ले जाया जाए इसलिए मैं आप सभी लोगों से यह भी नमर निवे दन कहता हूँ कि जो आइडियल का यह मिशन है जानपुर को एक स्किल जानपुर बनाने का इसमें आप सभी लोग अपनी साभा गिता दें अपना जोगदान दें ताकि हम अपने इस मिशन में सपल हो पाएं यह मिशन सिर्फ आइडियल का नहीं है यह मिशन सिर्फ प्रभाकर सिंग का नहीं है यह मिशन चंद लोगों का नहीं है यह मिशन इस जानपुर का है कितने दिन हम सहते रहेंगे ऐसी बातें कितने दिन कितने दिन लोग हम पहसते रहेंगे आज वक्त है हमें खुद को बदलने का आज वक्त है हमें खुद को उस सिकर पर ले जाने का जहां सफलता कि बात अगर हो तो जॉन पूर पहले आए ऐसी सोच को पूरा करने के लिए मैं आप सभी लोगों से ये विनम्र अनुग्रह करूंगा कि कृप्या आइडियल में आएं और आइडियल के इस मिशन को सफल बनाएं मुझे पता है मेरे विचारों को सुनने के बाद कई लोगों के दिमाद में गुस्पा आएगा कई लोगों के सोच में है आएगा ये चले हैं बनाने कई लोग ये कहेंगे कि बड़े बड़े आ गए और ये चले गए मित्रों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा कहने का काम दुनिया का है उनके पास मुह है करने का काम मेरा है मेरे पास शमता है और मैं आप लोगों से कहूंगा सोच जो बड़ी होती है उस पे लोग हस्ते जरूर है सोच जो बड़ी होती है उस पे लोग विस्वास नहीं करते सोच जो बड़ी होती है वो अपने आप में अविस्वर्णी होती है लेकिन मैं प्रभाकर सिंग इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि मेरी सोच, मेरा उद्देश और मेरा इरादा जानपुर को बदलने का है और हमारी पूरी टीम जानपुर को बदलने के लिए सब कुछ करेगी कोई हम पे ताना कसेगा हम मुश्कुराएंगे कोई हमको गाली देगा हम मुश्कुराएंगे कोई हम को भगाएगा, हम मुस्कुराएंगे हर प्रिसिती में हम मुस्कुराते रहेंगे क्योंकि ये सारी चीजे हमें ताकत देती है हमें इस सहर को बदलना है हमें यहां के लोगों को बदलना है और इसके लिए इतना कहना, सुनना कोई बड़ी बात नहीं है अन्तो गत्वा मैं आप सभी लोगों से ये विनमर निवेदन करूंगा कि हमारे इस मिशन में आप सभी लोग अपना से योग दें और एक-एक विद्यार्थी को ये आउगत कराएं कि वो है क्या और उसकी सिक्षा कहा जा रही है मुझे उमीद है कि अगर आप सभी लोग अपनी जमेदारी को समझते हुए आइडियल के इस मिशन में अपनी भागेदारी देंगे तो जरूर हमारा जॉनपुर सुदरेगा हमारा जॉनपुर बनेगा और क्वालिटी की गंगा हमारे जॉनपुर से ही बहेगी तनी बात